हाई फ्रेंद्स आज हम देखेंगे की एंड्रॉड मोबाइल में एक्तप्रीय। होने से आपके एंड्रॉड एपस को कैसे रोकते है कुछ apps झालने। होती है जो automatic update हो जाती है आपके android मोबाल में इस वज़े से आपका mobile डेटा बहुत यूज होता है तो खतम भी हो जाता है mobile डेटा तो कैसे रोकते automatic apps को update होने से तो आज वो हम देखेंगे कैसे automatic update होने से कैसे रोकिया apps को इसके लिए आपको जाना पड़ेगा प्ले स्टोर पे गूगल प्ले स्टोर पे हम प्ले स्टोर पे जाएंगे और यहाँ पर देखिए लेप साइड में जहाँ पर गूगल प्ले लिखा है उपर उसके लेप साइड में एक बटन है वहाँ पर आपको क्लिक करना पड़ेगा यह देखिए और फिर आपको जाना है सेटिंग्स में सेटिंग्स पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिए फर्स्ट जेनरल लिखा हुआ है सेटिंग्स में यहाँ पर फर्स लिखा हुआ है और टो अप्डेट एप्स लिखा हुआ है और टो अप्डेट एप्स जेनरल में जेनरल सेटिंग में और टो अप्ड डाइपस इससे रहने दिना है बटन को इस आपके य्या आपड़ आपड़ेट सेटिंग को डो नोट अबड़े अब इससफ पे रहने दिना है और यह दिखिए अटो अपडेट एपस एट एनी टाइम डेटा चार्जेस में एपला है यहाँ पे रहेगा यह यहाँ पे ख्लिक किया होगा तो इस वज़े से आपके आपको यह सेटिंग आपको खरानी है जिस वज़े से आपके अंडरोड अपडेट होना बंद हो जाएंगे तो इस तरह से आपके Android Mobile Apps को Automatically Update होने से रोख सकते है तो ये था उसका वीडियो टुटोरियल तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को वीडियो पसंद आया होगा तो और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद